Hello my dear students and welcome to Dream Classes. और partnership का बेसिक होने के बाद आज हम लोग partnership का पहला क्लास करने वाले हैं, दूसरा भी आप कह सकते हैं। और जो हमारा खुद का पीडीएफ है, इसी के थ्रू हम लोग partnership की क्लासेस करवा रहे हैं। और हाँ, अगर आपको पीडीएफ चाहिए होगा तो आप हमारे Helpline नंबर के थ्रू संपर्क करके आप अरिथमेटिक का पूरा पीडीएफ ले सकते हैं। फीस ओनली ऑन 99 रुपीज है। जी हाँ, प्रिंट भी करवा सकते हैं। 99 रुपीज में आपको अरिथमेटिक का पूरा पीडीएफ मिलेगा। जी हाँ, ओके। चलिए, ये पीडीएफ जैसा कि आप डेमो देख पा रहे होंगे, यही पीडीएफ रहेगा पूरा कंप्लीट अरिथमेटिक का, और उसका सॉल्यूशन तो वो तो हम आपको यूट्यूब के माध्यम से और हमारे एप्लीकेशन के माध्यम से दोनों जगह करवाया जा रहा है। तो बेसिक क्लास हो गया होगा, I hope कि आपने पूरा बेहतरीन ढंग से देख लिया होगा। और बिल्कुल काफी व्यस्तता होने के बाद अब हम फ्री हुए हैं और काफी सारी क्लासेस हम करवाने वाले हैं। तो मुझे लगा partnership जल्दी जल्दी खत्म कर देते हैं। तो फर्स्ट क्लास होने के बाद ये दूसरा क्लास कहा गया, ए तथा बी ने पंद्रह सौ रुपया तथा बाईस सॉरी पंद्रह हजार रुपया तथा बाईस हजार पांच सौ रुपये के साथ कोई व्यापार शुरू किया है, तो बताए कि बताए कि लाभ को किस अनुपात में बांटा जाए। देखिए समझिए इस चीज को, ए और बी, ए ने लगाया, ये लागत हो गया, ए ने लगाया पंद्रह हजार और बी ने लगाया बाईस हजार पांच सौ। आप ध्यान से याद करिए कि मैंने बताया था कि अगर एक रेशियो गिवन हो निवेश का और अगर उस प्रश्न में समय का कोई निर्धारण नहीं हो, समय की कोई सीमा ना हो, समय का कोई जिक्र ना हो, जैसा कि आप सामने वाली स्क्रीन पे एक प्रश्न देख सकते हैं कि ए तथा बी ने पंद्रह हजार और बाईस हजार पांच सौ रुपये लगाकर कोई व्यापार शुरू किया, तो बताए कि लाभ को किस अनुपात में बांटा जाना चाहिए, यानी समय का कोई डिस्कस नहीं है। तो मैंने आपको बताया था कि अगर समय दिया हुआ नहीं रहे और अगर समय दिया हुआ भी रहे फिर भी सामान्य रहे, इक्वल ए और बी, बी और सी सबका बराबर समय रहे, तो वैसे कंडीशन में जो निवेश होगा, जो रुपया हम लगाएंगे, जो लागत होगा, वही लाभ का और लाभांश का रेशियो बनकर आएगा। यानी ये जो निवेश है ये एक लाभांश का भी रेशियो है अगर प्रश्न में समय ना दिया हुआ रहे, और अगर रहे भी तो सामान्य रहे, सबके लिए बराबर समय रहे, तो जो निवेश है, जो लागत है, वही रेशियो बन जाएगा लाभांश का। डबल जीरो से डबल जीरो आप काट दीजिए, पच्चीस छक डेढ़ सौ, पच्चीस अठी दो सौ पच्चीस नमा दो सौ पच्चीस, पचहत्तर, तीन दूनी छह, तीन तीन नौ, यानी लाभ का जो अनुपात होगा वो दो अनुपात नौ होगा। यानी आप समझ चुके हैं कि B is the right answer of this question. याद रखिएगा, मैं एकदम क्लियरली बोल रहा हूं कि अगर समय इक्वल हो या समय हो ही ना, तो जो लागत है उसी का रेशियो, समय, लाभांश का रेशियो और लागत का रेशियो दोनों एक ही चीज होता है। चलिए दूसरे प्रश्न की ओर आते हैं। बहुत बेहतरीन बेहतरीन प्रश्नों के साथ हम लोग आज शुरुआत कर रहे हैं और बहुत मजा आने वाला है। करें लीला ने पचास हजार रुपए की लागत से एक गारमेंट कोई व्यापार शुरू किया, आठ महीने बाद शीला एक लाख रुपए लगाकर उस व्यापार में शामिल हो गई, तो एक वर्ष के अंदर या एक वर्ष के बाद उनके लाभांश का अनुपात। देखिए एक नाम है लीला, सॉरी एक नाम है लीला और एक नाम है भाई दूसरे का नाम है शीला। अच्छा आ, लीला ने कितना लगाया? पचास हजार। हालांकि इतना जीरो नहीं भी लगाइएगा तो कोई दिक्कत नहीं। शीला ने कितना लगाया? शीला ने एक लाख लगा दिया, ठीक है। अब देखिए करे लीला ने पचास हजार रुपये लगाकर एक गारमेंट का व्यापार शुरू किया। अब कितने महीने बाद शीला पहुंचती है? शीला पहुंचती है आठ महीने बाद, और पूरा समय कितना दिया हुआ है? पूरा समय है एक वर्ष। एक वर्ष यानी बारह माह का ही व्यापार है, और बारह माह में सिंपल सी बात है कि लीला शुरू में ही व्यापार उसने शुरू किया, तो सिंपल सी बात है कि लीला ये निवेश है, ये लागत है और ये आ, समय कितना, तो लीला ने शुरू से ही व्यापार शुरू किया यानी बारह माह के लिए, और लीला सॉरी लीला ने शुरू में ही व्यापार किया और शीला कितने महीने बाद पहुंची? आप बताइए कि शीला आठ महीने बाद पहुंची। आप बताओ कि एक साल का कोई कोर्स हो जो मैं करवा रहा हूं, उस कोर्स में आप आठ महीने बाद पहुंचो तो कितना दिन कोर्स कर पाओगे? कहिएगा सर बारह महीने का कोर्स था, अब आठ महीना तो गुजर गया, चार महीना और पढ़ेंगे। वही हाल यहां पर है कि लीला जो है पचास हजार रुपए लगाकर एक व्यापार शुरू करती है और आठ महीने बाद शीला पहुंचती है और उसने एक लाख रुपया निवेश कर दिया। और ऐसे कंडीशन में पूछ रहे एक वर्ष के बाद दोनों के लाभ का अनुपात क्या होगा, तो लीला ने तो बारह महीने तक रही, लेकिन शीला मात्र आठ महीने बाद पहुंची, यानी कितने महीने तक व्यापार में रहेगी? चार माह तक व्यापार में रहेगी। चार जीरो से चार जीरो और पांच दूनी दस, चार तिया बारह, तीन एक। अब देखिए लाभ का रेशियो मैंने बोला था कि जो लागत है और जो समय है, तो लागत तो क्या कट गया तो एक बचा, तो तीन एक कम तीन, और यहां कट गया तो दो बच रहा है और नीचे कुछ नहीं तो, तो दो एक कम दो, यानी दोनों के लाभ का अनुपात तीन अनुपात दो। काट के देख लीजिए, इसमें सोचने वाली कौन सी बात है। तो कह रहा है दोनों के लाभांश का अनुपात three ratio two is the right answer of this question. समझ में आ रहा है? पूरा व्यापार एक वर्ष का ही है। देखिए यहां पर एक वर्ष का ही व्यापार है और एक वर्ष में लीला ऑलरेडी आठ महीना लेट हो चुकी है, तो काम करेगी कितना, व्यापार में पैसा लगाएगी कितना, चार ही महीने तक रहेगा ना, क्योंकि ये जो डाटा पूछा है कि एक वर्ष बाद उनके लाभ का अनुपात, तो लीला तो आठ महीना ऑलरेडी, सॉरी शीला, माफी चाहेंगे, एक ही जैसा नाम है ना, गलती हो रहा है। लीला एक साल, शीला आठ महीने बाद पहुंची, यानी चार महीने तक व्यापार में रहेगी। बात क्लियर। लीला ने पचास हजार लगाया, शीला एक लाख लगा रही है, कोई दिक्कत नहीं है।
गुलशन सफर शिशुपाल ने एक दुकान क्रमशः सत्ताईस हजार, इक्यासी हजार और बहत्तर हजार रुपये लगाकर खोला। एक साल के अंत में तीनों को लाभ को बांटा गया। यदि सफर का लाभांश छत्तीस हजार रुपया हो तो कुल लाभ। देखो गुलशन, बहुत आसान ढंग से हम पढ़ाएंगे। गुलशन रेशियो सफर रेशियो शिशुपाल, ये तीन व्यक्ति है जी, तीन व्यक्ति ने व्यापार। अच्छा इसने सत्ताईस हजार लगाया तो कोई जरूरी नहीं कि सत्ताईस हजार ही लिखे, आप डायरेक्टली सत्ताईस भी लिखोगे गलत नहीं होगा, क्योंकि तीन जीरो से तीन जीरो तो वैसे भी कटने वाला ही है, क्या फायदा टाइम वेस्ट करके। सत्ताईस हजार इसने लगाया शिशुपाल ने, बहत्तर, सफर ने इक्यासी हजार और शिशुपाल बहत्तर हजार, ठीक है। तो हमने तीनों में तीन तीन जीरो अपने मन से इग्नोर कर दिया, क्या फायदा, ऐसे भी लिखने के बाद तीन तीन जीरो तो कट ही जाता, कोई फायदा नहीं है। देखो तीन नमा सत्ताईस, या ऐसे कर दो ना, नौ तिया सत्ताईस, नौ नमा इक्यासी, नौ अठी बहत्तर। अब देखिए कि भाई गुलशन ने कितना लगाया, रेशियो में तीन लगाया, सफर ने रेशियो में नौ लगाया और शिशुपाल ने रेशियो में आठ लगाया। गुलशन सफर शिशुपाल करा यदि सफर का लाभांश छत्तीस हजार रुपया, point to be noted my dear student, करा सफर का जो लाभांश है छत्तीस हजार रुपया है, तो देखिए यहां पर आप लिख दीजिए छत्तीस हजार, और ये छत्तीस हजार किसका है, छत्तीस हजार है सफर का, और सफर का यहां पे लाभांश कितना है, सफर का कंपेरिजन सफर से, मतलब जो दिया रहे उसका तुलना उसी के साथ, जिसके बारे में पूछे उससे गुना। तो सफर का छत्तीस हजार और यहां सफर का है नौ, और पूछ रहा है किसका, कुल लाभांश पूछ रहा है जी, कुल टोटल लाभांश पूछ रहा है, तो टोटल लाभांश कितना है, तीन और नौ, नौ तीन बारह, बारह आठ बीस है टोटल लाभांश, ठीक है। तो नौ चक छत्तीस, चार हजार, चार दूनी आठ पर एक दो तीन चार जीरो, अस्सी हजार रुपया हो गया कुल लाभांश। कितना हो गया, कितना हो गया, अस्सी हजार। और ये लीजिए पहला ऑप्शन, और हंड्रेड परसेंट समझ में आना चाहिए, कोई दिक्कत हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं बिल्कुल आपके कमेंट का रिप्लाई करूंगा अगर दिक्कत हो रहा हो तब। याद रखिएगा अगर समय सीमा निर्धारित नहीं हो, समय सीमा सम, सामान्य हो, बिल्कुल इक्वल हो, सेम हो, तो वैसे कंडीशन में हम समय को इग्नोर भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और जो लागत है वही रेशियो जो है वो लाभांश का रेशियो बन जाएगा। इस बात को बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं कि जो लागत है वो लाभांश भी बन सकता है अगर समय निर्धारित नहीं हो या सामान्य हो। ये हो गया, हाँ तीन हो गया। तीन साझेदार एबीसी एक व्यापार में क्रमशः चौंतीस, छत्तीस और दस हजार रुपये लगाता है। कुल लाभ देखिए बहुत आसान है, ए बी सी कौन कितना लगा रहा है, ए लगा रहा है चौंतीस हजार, बी लगा रहा है छब्बीस हजार और सी लगा रहा है दस हजार रुपया। ये लागत है, आप इसको और भी काट सकते हो, ठीक है। सत्रह दूनी चौंतीस, तेरह दूनी छब्बीस, पांच दूनी दस, ठीक है, ये इतना इतना लगा रहा है। अब कह रहा है कि यदि कुल लाभ सात सौ पांच, सत्रह हजार पांच सौ, देखो समय का कोई निर्धारण नहीं है, तो ये जो लागत है ये अब क्या बन गया, ये बन गया लाभांश। कहिएगा कैसे सर? इसलिए सर जी क्योंकि मैंने बोला कि अगर समय सामान्य हो मतलब बराबर हो या नहीं हो तो जो लागत है उसी के हिसाब से आपको प्रॉफिट होगा, मतलब जितना रुपया लगाइएगा उतना रुपया लाभ होगा। तो ऐसे कंडीशन में टोटल लाभ है सत्रह हजार पांच सौ और यहां पर टोटल लाभ है सत्रह तेरह कितना तीस और तीस और पांच पैंतीस। लाभ का तुलना लाभ से आपसे पूछा जा रहा है ए का हिस्सा क्या होगा, जो दिया था उसका तुलना उसी के साथ, और ए की बात करें तो ए का, ए का हिस्सा है सत्रह, कितना बार में पैंतीस दूनी सत्तर, सत्तर सत्तर एक सौ चालीस, पांच, पांच बार में पांच सौ बार में सत्रह पचे पचासी पे डबल जीरो है ऑप्शन में, बिल्कुल है। चौथा का राइट आंसर बी हो गया। कॉपी में नोट करते चलिएगा, बहुत बेहतरीन बेहतरीन प्रश्न आपके स्क्रीन के ऊपर हम रख रहे हैं जो आपके लिए बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़े, ready for the next question. बहुत बढ़िया, चलो पांचवा सवाल। दिलीप राम तथा अमर ने क्रमशः सत्ताईस, इक्यासी और बहत्तर हजार रुपये लगा व्यापार आरंभ के वर्ष के अंत में। अच्छा सेम क्वेश्चन है जी, छत्तीस सौ रुपए के लाभ में। देखो दिलीप, राम और अमर, सत्ताईस हजार को सत्ताईस लिखिए, बहत्तर हजार को सॉरी इक्यासी हजार को इक्यासी सॉरी सत्ताईस हजार को सत्ताईस लिखिए, इक्यासी हजार को इक्यासी लीजिए, बहत्तर हजार को बहत्तर दीजिए, नौ तिया सत्ताईस, नौ नमा इक्यासी, नौ अठी बहत्तर। करे यदि वर्ष के अंत में राम को छत्तीस सौ का लाभ हुआ, राम का छत्तीस सौ का लाभ हुआ और यहां राम को कितना नौ का लाभ है, तो पूछ रहा है कि टोटल टोटल लाभ कितना होगा, टोटल लाभ आपसे पूछ रहा है, तो टोटल लाभ कितना, नौ तीन बारह आठ बीस, यही सेम क्वेश्चन है, चार दूनी आठ हजार रुपया टोटल है, बिल्कुल same to same question, time waste करने की कोई जरूरत नहीं है। अगले प्रश्न की ओर, उत्पल तथा निखिल ने सात हजार और पचासी सौ रुपये लगाकर, ये उत्पल हो गया, ये निखिल हो गया, यू और यन, सात हजार और ये पचासी सौ। एक व्यापार शुरू करता है, यदि व्यापार के अंत में उन्हें कुल तिरानवे सौ रुपये का लाभ हुआ हो, डबल जीरो से डबल जीरो, चौदह पचे सत्तर, सत्रह पचे पचासी, सही है? हाँ बिल्कुल सही है। ये काट सकते हैं आप ये रेशियो, ये लागत था लेकिन अब क्या हो गया, अब ये लाभांश हो गया। कहिए सर कैसे हो जाता है लाभांश? इसलिए हो जाता है क्योंकि समय तो है ही नहीं दिया, तो अब जितना लगाइएगा उतना कमाइएगा, सिंपल सी बात है। तो अब जो है व्यापार में उन्हें कुल तिरानवे सौ रुपये का लाभ हुआ, कुल लाभ कितना है तिरानवे सौ। और यहां लाभ कितना है? चौंतीस सत्रह इकतीस, क्योंकि टोटल लाभ ये हो गया ना, टोटल लाभ ये हो गया। तो तिरानवे सौ का कंपेरिजन इकतीस से करें, निखिल का हिस्सा यन की बात कर रहा है, निखिल का हिस्सा सत्रह है जी, सत्रह, तीन सौ बार में सत्रह तिया इक्यावन सौ, कहां गया? B is the right answer of this question. Clear है? चलिए अगले प्रश्न की ओर आते हैं। यहां तक क्लियर है ना? बिल्कुल एकदम देख लो, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, बिल्कुल रिपीट कर करके देखिए, जब तक समझिए नहीं तब तक देखते चलिए, ठीक है। बिल्कुल जितना रिपीट करने की बारी आए उतना देखिए, लेकिन बेहतरीन ढंग से देखिए, काम आएगा ये चीज आपको। आगे बढ़े, चलो। करे ए ने पैंतीस हजार रुपए के साथ कोई व्यापार शुरू किया, छह महीने बाद बी साठ हजार रुपए के साथ उस व्यापार में शामिल हो गया। वर्ष के अंत में, पॉइंट टू बी नोटेड, वर्ष के अंत में छब्बीस हजार रुपया का लाभ हुआ, तो उसमें से ए का हिस्सा बी के हिस्से से कितना अधिक है? देखो ए और बी, ए ने कितना लगाया? ए ने लगाया पैंतीस हजार, हम पैंतीस हजार क्यों लिखे, हम सिर्फ पैंतीस लिखेंगे, ये लागत की बात कर रहा है जी, ठीक है। बी ने साठ हजार रुपया लगाया, सिर्फ साठ लिखेंगे। अच्छा, पैंतीस हजार रुपये के साथ कोई व्यापार शुरू किया, कितने महीने बाद बी पहुंचा? देखिए ध्यान से, बी छह महीने बाद बी साठ हजार रुपया लगाता है व्यापार में। और समय क्या कितना है? समय है वर्ष के अंत में, यानी बारह माह का समय है। तो सिंपल सी बात है कि ए जो है, ए जो है वो कितने महीने तक रहा होगा? बारह महीने तक। लेकिन बी छह महीने बाद पहुंचा, तो बारह महीने में छह महीना लॉस हो गया, तो बी कितना महीना? छह महीना तक रहा होगा। छह दूनी बारह, अगर लाभ की बात करें तो आप इसको ऐसे भी काट सकते हैं, सात पचे पैंतीस, बारह पचे साठ, यानी सात दूनी चौदह और छह दूनी, सॉरी बारह तो इधर है ही, तो ये लाभ का जो रेशियो आया वो बारह सात है। आप इसको चाहें तो सात और छह भी लिख सकते हैं, लेकिन काटने का जगह नहीं है, तो बारह चौदह और बारह ही रहने देते हैं, सॉरी चौदह बारह है, ये सिंपल है, कुछ नहीं। सात से मैंने काटा, पांच से पांच सत्ते पैंतीस, बारह पच्चीस साठ, और इधर छह दूनी बारह, सात दूनी चौदह, क्योंकि लागत और समय को गुना करते हैं तो लाभांश मिलता है, तो इधर बारह। अब देखिए छब्बीस हजार रुपया का लाभ है जी टोटल, प्रश्न में दिया हुआ जैसा कि देख पा रहे हैं आप, छब्बीस हजार रुपया का लाभ है। यहां कितना लाभ है? चौदह बारह छब्बीस, लीजिए चौदह बारह छब्बीस का कंपेरिजन, छब्बीस हजार से कंपेरिजन हुआ छब्बीस से, तो उसमें ए का हिस्सा बी के हिस्से से, बताइए ए का हिस्सा बी के हिस्से से कितना अधिक है? कहेंगे सर ए चौदह है बी बारह है, कितना अधिक है? दो अधिक है, ठीक है। तो यहां पर जो ए बी से अधिक, ए जो है वो बी से अधिक है, कितना? दो अधिक है, क्योंकि ये चौदह है और वो बारह है, ठीक है। छब्बीस में छब्बीस, हजार बार में दो हजार, क्लियर है? हंड्रेड परसेंट समझ में आ रहा होगा। आगे बढ़ते, सात नंबर क्वेश्चन सही नहीं था, वो एक पेज में आधा था, एक पेज में आधा था, इसलिए हमने इसको छोड़ दिया। ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए, जयंत ने तीस हजार लगाकर एक व्यापार आरंभ किया। देखिए समय सीमा को बेहतरीन ढंग से समझिएगा, समय जो टाइमिंग है इस प्रश्न में, इस तरह के प्रश्न में, उसको आप बेहतरीन ढंग से समझो, नहीं तो फिर आगे चल के परेशानी होगा। कह रहा है कि जयंत, जयंत जो है वो तीस हजार रुपया लगाकर एक व्यापार में शामिल हुआ। लागत कितना लगाया? तीस हजार, तो हम तीस लिख दिए। दो महीने बाद, आ, दो महीने के बाद पैंतालीस हजार के साथ मधु, मधु ने कितना लगा दिया? पैंतालीस हजार। चलिए हमने सिर्फ पैंतालीस लिखा। मधु भी उस व्यापार में शामिल हो गई। यदि वर्ष के अंत में, यानी समय की सीमा क्या है, समय सीमा है बारह माह, तो सिंपल सी बात है जयंत ने शुरू किया तो जयंत शुरू से लास्ट तक रहा होगा, लेकिन मधु दो महीने बाद पहुंची तो मधु ने दो महीना व्यापार नहीं किया, तो बारह में दो घटा दीजिए, मधु कितने महीने तक रही? दस महीने तक। अब समझिए, अब लाभ का एक रेशियो निकाल लेते हैं, बाकी जो प्रश्न पूछेगा वो हम देख लेंगे। पांच छक तीस, पांच नंबर ऐसे करिए ना, सॉरी, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, और दो छक बारह, दो पच्चे दस, अभी इतना ही रहने दीजिए, छह दूनी बारह और पांच तिया पंद्रह, कर सकते हैं, इतना ही रहने दीजिए। हालांकि काट के आप चार और पांच भी लिख सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं है। लाभांश का रेशियो छह दूनी, छह दूनी बारह और छह दूनी बारह और पांच तिया, ये पांच बार में कटा ना, दो छक बारह, दो पांच तिया पंद्रह, ठीक है। अब देखिए कह रहा है यदि वर्ष के अंत में चौवन हजार रुपए का आमदनी हो तो मधु का हिस्सा, कुल आमदनी कितना? चौवन हजार। यहां आमदनी कहेंगे सर यहां बारह और यहां पंद्रह, बारह पंद्रह सत्ताईस, कुल आमदनी सत्ताईस। किसका हिस्सा चाहिए भाई? आमदनी का तुलना आमदनी से, और मधु के बारे में पूछ रहा है। मधु का देखिए हिस्सा ये है, उसके नीचे वाला, ठीक है, मधु का हिस्सा है पंद्रह, तो पंद्रह से सत्ताईस दूनी चौवन, दो हजार बारह में पंद्रह दूनी तीस हजार रुपया। कौन गया? सी नंबर। क्लियर है? मधु का हिस्सा तीस हजार रुपया। आगे बढ़ते हैं, समझ में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आना चाहिए, एकदम बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ मैं बता रहा हूं, बिल्कुल आराम आराम से बता रहा हूं, ताकि हर चीज आपके माइंड में जाना चाहिए। Ready for the next question, दसवें सवाल की ओर। ए ने अस्सी हजार रुपया लगाकर एक व्यापार शुरू किया, तीन महीने बाद बी पचास हजार रुपया लगाकर व्यापार में शामिल हो गया। वर्ष के अंत में उन्हें तेईस हजार पांच सौ का लाभ हुआ, ठीक है, वर्ष के अंत में उन्हें तेईस हजार पांच सौ रुपये का लाभ हुआ। तो बताइए कि ए का हिस्सा बी के हिस्से से कितना दिखे। ए ए कितना लगाया? ए अस्सी हजार रुपया लगाया, हम सिर्फ अस्सी लिखेंगे। बी कितना लगाया? पचास हजार, सिर्फ पचास लिखेंगे। वर्ष के अंत में देखिए ये लागत है, अच्छा समय की बात करें, ए अस्सी हजार रुपये लेकर एक व्यापार शुरू किया, कितने महीने बाद पहुंचा? तीन महीने बाद भी पहुंचा जी, और पचास हजार लगाकर शामिल हो गया उसी व्यापार में वर्ष के अंत में, यानी ये एक साल तक रहा होगा, क्योंकि वर्ष के अंत में यानी एक वर्ष के अंत में। ये तीन महीने बाद पहुंचा, ये कितने दिन तक व्यापार में रहा होगा? नौ महीने तक। जीरो से जीरो काट दीजिए, तीन तिया नौ, तीन चक बारह। अगर लाभ की बात करें तो ये हो जाएगा आठ चक बत्तीस और ये हो जाएगा पांच तिया पंद्रह। आइए टोटल लाभ हुआ तेईस हजार पांच सौ और यहां टोटल लाभ बत्तीस पंद्रह सैंतालीस। किसका चाहिए? ए का हिस्सा बी के हिस्से से कितना अधिक है? ए का हिस्सा बी के हिस्से से ए बी से अधिक होगा, ए बी से अधिक होगा कितना? बत्तीस पंद्रह कितना? सत्रह अधिक है। आ, पांच बार में दो सौ पैंतीस होगा ना, चार पचे दो सौ, सात पचे पैंतीस, पांच सौ बार में सत्रह पचे पचासी सौ रुपया है। B is the right answer. मजा आ रहा होगा नहीं? एकदम फटाफट फटाफट आंसर कर रहे हैं हम तो। एक बार वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए जल्दी से, अनुरोध है आप लोगों से। अगर ये पीडीएफ आप परचेज करना चाहते हैं ओनली नाइनटी नाइन रुपीज, ठीक है, कितने में मिल रहा है आपको ये पीडीएफ? ऑल ऑल चैप्टर का, मतलब अरिथमेटिक का जितना चैप्टर होता है ना पंद्रह सोलह, आप इस नंबर पे संपर्क करिए six two double zero seven three three eight five eight, ठीक है, इस नंबर पे आप संपर्क करिएगा, कहिएगा सर हमें पीडीएफ चाहिए, आप पेमेंट करिएगा फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, हमारी टीम भेजेगी। नाइन्टी नाइन रुपीज़ का पेमेंट करेंगे, आपके व्हाट्सएप पे वो पीडीएफ चला जाएगा, ठीक है, दस मिनट आधे घंटे में जब आप पेमेंट करेंगे चला जाएगा, यू डोंट वरी, ठीक है। हाँ बिल्कुल, बहुत ही सिंपल है। चलिए आगे बढ़े, ready for the next question. A तथा बी, ये दिख रहा है, और बड़ा कर दूं, कह रहा है ए तथा बी बारह हजार और सोलह हजार रुपए की पूंजी निवेश करके एक व्यापार आरंभ करते हैं। ए बी, ए ने बारह हजार लगाया तो बारह, बी ने सोलह लगाया तो सोलह। आठ महीने बाद सी, अच्छा तीन व्यक्ति है भाई, सी कितना, पंद्रह हजार रुपये निवेश करके आठ महीने बाद पंद्रह हजार रुपये की पूंजी के साथ सी इसी व्यापार में शामिल हो गया। अगर दो साल के बाद, अच्छा देखो अब ये एक साल नहीं है, अब ये दो साल यानी चौबीस माह का डाटा आ गया है, चौबीस माह वाले प्रश्न आ चुके हैं। अब इसको हम कैसे बनाएंगे ध्यान से देखिएगा, समझिए इस चीज को। ए ने कितना लगाया, ए ने लगाया बारह, बी ने लगाया सोलह। एक व्यापार शुरू करता है, आरंभ करता है, यानी ए और बी लास्ट तक रहेगा क्योंकि निकलने वाला प्रश्न अभी नहीं है। तो समय की बात करें, ये लागत है, अगर समय की बात करें तो सिंपल सी बात है कि भाई ये रहा होगा बारह नहीं चौबीस महीना। क्यों? क्योंकि प्रश्न अब बारह महीने वाला नहीं, अब चौबीस, दो साल वाला आ गया, तो ये भी चौबीस महीना। लेकिन कराए कि पंद्रह हजार रुपए की पूंजी के साथ सी इसी व्यापार में शामिल हो गया, कब? आठ महीने बाद, यानी चौबीस माह का व्यापार था, चौबीस में आठ घटा दीजिए, यानी सी रहा होगा सोलह महीने तक व्यापार में। सी कब तक रहा होगा? सोलह महीने तक व्यापार में रहा होगा। अब बात करिए लाभ की बात करिए, देखिए समझिए इस चीज को, सॉरी, अब लाभ की बात करिए तो आठ, ओहो सॉरी, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस, आठ दूनी सोलह। अब कट रहा है, कटेगा तो काट देंगे। आ, लाभ की बात करें तो यहां पर मैं लिख दूं ए बी सी, बारह तिया छत्तीस, सोलह तिया अड़तालीस और पंद्रह दूनी तीस। यहां पर फिर से कट रहा है, छह छह छत्तीस, छह अठी अड़तालीस, छह पचे तीस। ये किस चीज का रेशियो निकला है? लाभांश का या लाभ का, दोनों एक ही चीज है। करे दो साल के बाद कुल लाभ पैंतालीस हजार छह सौ रुपया हो तो सी का हिस्सा या सी का लाभांश, कुल लाभ पैंतालीस हजार छह सौ और यहां कुल लाभ आठ छह चौदह पांच उन्नीस, सही बात है ना? बिल्कुल। तो आठ छह चौदह पांच उन्नीस और टोटल लाभ पैंतालीस हजार छह सौ, लाभ का तुलना लाभ से। सी का लाभांश पूछ रहा है जी, सी का लाभांश पूछ रहा है, सी का कितना है? यहां देखिए, जिसके बारे में पूछे उससे गुना कर दीजिए। उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस चक छिहत्तर, चौबीस सौ, चौबीस पचे एक सौ बीस पे डबल जीरो, बारह हजार रुपया। कहां गया? B is the right answer of this question. तो ये क्लास बहुत ही स्पेशल था। एक बार इसके बारे में हम फीडबैक देखना चाहेंगे कि आप लोग इस क्लास के बारे में क्या कहना चाहते हैं। बहुत बेहतरीन क्लास था ये। लाइक शेयर और बिल्कुल धड़ल्ले से आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं इस क्लास के अंतर्गत। बहुत मजा आने वाला है। इस तरह की कई सारी क्लासेस, कई सारे मैराथन क्लासेस हम आपके लिए लगवाने वाले हैं जो आपके लिए बहुत आनंददायक होगा। ओके।